नमस्कार आप सभी को श्वागत करता हूँ कुरुकुल दाउसरम डॉल चैनल में आसा करता हूँ आप सब स्वस्त हैं और आप लोग की आदेत्मिक उन्नती आके वड़ रही है। वो होता है आत्मिक शान्ती प्रदान करना यानि अपने अत्मा को सांत कर देना त необходимо में चल रहें भिभप्रकार की बिचार भिभ परकार की भटकाव जिसको वो पूरी तरह है वो आप जाके देख सकते हैं और किस प्रकार से आपकी अंदर में परिवत्तन करता है और कि ब्रहंबात में ईपने सरीर में घेंचता है इसके बारे मैं आपको वंननन करूंगा पहली बात है ओम क्रिश्णा अनम मंतर का पहला जो changes होता है मन की situation पर यानि मन की जो दसा होती है उस दसा के उपर उसका परिवत्तन पहला होता है यानि कितना भी आप असांत रहते हो कितना भी मन में दुखों की बादल है कितना भी मन में आप हर तरह क्या बात सोचते रहते हो, लेकिन जब से ही आप ओम क्रिम कृष्णायनम मंतर का जाप करोगे, उस समय आपकी अंदर में एक प्रकार की परिवत्तन होगा, एक प्रकार की ऐसी तत्तो घटित होगा, जिस तत्तो का नाम है आनन तत्त, यानि परम आ क्योंकि कभी भी आप ओम क्रिम कृष्णायनम मंतर का जाप करते हो, आपका मन तो सांथ होता ही होता है, सरीर में एक प्रकार की फूर्ती आती है, यानि आपको दिन भर आप असुस्त महसूस करना, ठका हुआ महसूस करना, और कुछ करूं या ना करूं, कहीं जाओं या ना महसूस करोगे, यानि आपके अंदर में उर्जा महसूस होगा, इसलिए देखते हैं, आप लोग देखे होंगे, बहुत सारे लोग जो किर्टन वगरा करते हैं, वो हमेसा फूर्ती रहते हैं, उनका अंदर में एक प्रकार की जोस वाला तरंग लेहर खलता रहता है, जिसमे से उनको ये महसूस होता है कि किस प्रकार से वो अपना दिन का काम करेंगे और भगवान का नाम जब करेंगे और किर्थन करेंगे, इसलिए ओम किलिम कुछनायम मंतर आप हैरान रह जाओगे, अगर ओम किलिम कुछनायम मंतर का बारे में आप जानके, कि एक मन में जो महसुस कराएंगे बात में थोड़ा कमता है आप regular जाप करते हो तो आपको महसुस होगा वरना थोड़ा कम जाएगा लेकिन इस मंतर का प्रभाव ऐसा है कि अगर आप इस मंतर को 10-15 दिन भी जाप करते हो या फिर 10-11 दिन भी जाप करते हो उसकी जो उरजा बोडी में बनती ह रहता है आपको सांत मेहसूस होना आपका मन में जो गलत विचारा है रूख जाना भगवान सिर्किष्ण के ध्यान में लीन हो जाना और भगवान के नाम कि हरे कृष्ण नाम सुनते ही आपके अंदर में प्रकार की जोस आ जाना कि अभी मैं कृष्ण भगवान की नाम गाओं, कृष्ण भगवान की नाम को स्मरण करूं, ये सारे चीज एक तरंग खेल जाते हैं, ये बहुत दिन तक कंटिन्यू होता है, आप 15 दिन भी करोगे तो 2-3 महिना तक उसकी भाव रहती है, ये ही मंतर की सबसे ज़्यादा खासि हो जाता है, हैरान रहे जाओगे आप ओं क्रिम क्रिश्ण भी करो किसो कोई फड़क नहीं पड़ता ऑम टन कृष्ण एसा अगर करते रोगे आपकी सरीर में एक एसा उर्जा का प्रभाव होगा जिसका बर्नन आप खुदी कर सकते हो दूसरा ब्यक्ति नहीं कर सकता इसलिए क्रिशन भगवान की तत्तों में जितने भी सारे लोग होते हैं उनकी जो उपासना करते हैं वो हमेशा खुस रहते हैं ये था इसका एक ऐसा रहस्य जिस रहस्य को मैं बताना चाहा रहा था और आज मैं आप सभी को वो रहस्य बता रहा हूँ इस पीसे को ध्यान से सुनना समझना कि ओम क्रिम कुष्णा अनम मंत्र किस प्रकार से आपने जीबन में परिवत्तन करता है इस मंत्र का जाप जल्द रहस्य बताल जाएगा जय स्री क्रिश्णा